Hello students, today I will teach you English grammar and our topic is do does go goes. ठीक है, do does go goes. अब ये जो टॉपिक है बेटा, आप सोच रहे होंगे डू है यहाँ, डज है यहाँ, गो है यहाँ, गोज है। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि do S और ई एस का हम यूज़ हम बेटा ताती वाले वाक्यों में करते हैं, जहाँ पर मैं करता हूँ, मैं जाता हूँ, तुम जाते हो, तुम खाते हो, वे सोते हैं, वे जागते हैं, जहाँ पर ता है, ती है, ते है आते हैं, वहाँ पर हम एस और ई एस का यूज़ करते हैं। अब एस और ई एस और ई एस का यूज़ हम कब नहीं करते हैं? एस और ई एस का यूज़ हम प्लूरल के साथ नहीं करते हैं, जैसे आई, वी, यू, दे, इनके साथ हम एस और ई एस का यूज़ नहीं करते हैं। Look at these tables and read the sentence structure aloud. I, you, we, they, Ram and Ali means अगर आप एक से ज़्यादा व्यक्ति के बारे में बात करते हो तो भी आप एस और ई एस का यूज़ नहीं करोगे, तो आप किसका यूज़ करेंगे? केवल simple. See, he, she, it, everyone, everybody, each one, इनके साथ आप, आप एस और ई एस का यूज़ करेंगे। अब आप बेटा look, now look at these sentences. आप इन सेंटेंसेस के हेल्प से समझेंगे। Shraddha does homework at five o'clock in the evening, कि श्रद्धा अपना काम जो है शाम को पाँच बजे करती है। तो यहाँ पर श्रद्धा क्या है? सिंगल है, मीन्स सिंगुलर है, एक ही श्रद्धा है ना, यहाँ पर बहुत सारी श्रद्धा नहीं है, ना ही उसके कोई फ्रेंड्स हैं, श्रद्धा यहाँ पर अकेली है। तो हम यहाँ पर एस और ई एस का यूज़ करेंगे। Shraddha does her homework at five o'clock in the evening, क्योंकि यहाँ पर श्रद्धा सिंगल थी तो यहाँ पर एस और ई एस का यूज़ हुआ, यहाँ पर डज आया। नेक्स्ट आप ऐसे ही देखेंगे, Shraddha and her brother do their homework at five o'clock in the evening. अब यहाँ श्रद्धा के साथ उसका भाई भी बैठा हुआ है, मतलब यहाँ पर दो हैं, तो यहाँ पर एस और एस का यूज नहीं हुआ, केवल यहाँ पर डू का यूज हुआ कि Shraddha and her brother do their homework at five o'clock in the evening, कि श्रद्धा और उसका भाई जो है शाम को पाँच बजे होमवर्क करते हैं। Now see third sentence, Shraddha goes to school at eight o'clock in the morning, कि श्रद्धा जो है सुबह आठ बजे स्कूल जाती है। तो श्रद्धा is singular, अकेली श्रद्धा है ना, सिंगल है ना, तो यहाँ पर गो, गो मीन्स होता है जाना, बट यहाँ पर जाती है तो यहाँ पर एस और ई एस का यूज हुआ है। अब यहाँ नेक्स्ट सेंटेंस में एस और ई एस का यूज क्यों नहीं हुआ? क्योंकि श्रद्धा एंड हर ब्रदर, क्योंकि श्रद्धा और उसका भाई दोनों स्कूल जा रहे हैं, तो यहाँ पर प्लूरल हो गया है कि Shraddha and her brother go to school at, at eight o'clock in the morning. अब यहाँ पर प्लूरल है तो यहाँ पर एस और ई एस का यूज नहीं किया गया है। ऐसे ही आप जो है अपनी एक्सरसाइज देखेंगे, fill in the blanks with the correct word.
आप यहाँ पर जो सेंटेंसेस में ब्रैकेट में जो वर्ड दिए हुए हैं आप वहाँ पर करेक्ट वर्ड लिखेंगे। I have no money to buy ice cream. Next आपका है Ritu. Ritu does her reading every day, कि रितु जो है, अब रितु यहाँ पर सिंगुलर है, अब यहाँ पर रितु सिंगुलर है इसलिए डू के साथ हमने ई एस लगाया है, does. Ritu does her reading every day, Ritu अपनी रीडिंग डेली करती है। नेक्स्ट आपका आता है Arjun always walks to school. अब अर्जुन यहाँ पर सिंगुलर है तो यहाँ पर क्या आएगा, वॉक्स आ जाएगा, इसमें एस और ई एस ऐड हो जाएगा। फोर्थ सेंटेंस देखेंगे दे। अब यहाँ पर दे में बहुत सारे लोग आ गए, प्लूरल हो गया, तो they play football on Sunday, तो यहाँ पर प्ले आएगा, प्लेज नहीं लिखेंगे। अगर यहाँ पर ही होता तो हम प्लेज लिखते, बट यहाँ पर दे है और दे क्या है बच्चों, प्लूरल है, तो हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ प्ले लिखेंगे। नेक्स्ट आपका आता है my dog barks at my friends. अब my dog, dog ही तो है यहाँ, डॉग is singular, अगर डॉग्स होता तो बार्क आता, बट यहाँ पर डॉग है, मीन्स एक ही डॉग है, तो यहाँ पर बार्क्स आएगा। नेक्स्ट आपका है we must finish our homework quickly. अब यहाँ पर वी है तो वी तो प्लूरल हो गया, वी में तो सभी आ गए, तो हम यहाँ पर एस और एस का यूज नहीं करेंगे। It hurts when a bee sting you. अब यहाँ पर इट आया है, it singular के लिए है, तो हम यहाँ पर हर्ट्स लिखेंगे, एस और एस का यूज करेंगे। He listens to his mother, यहाँ पर ही है, ही भी बच्चों क्या है, सिंगुलर है, तो हम यहाँ भी एस और एस का यूज करेंगे। नेक्स्ट आपका नाइन नंबर देखिए, Ram wakes up early every day. अब राम यहाँ पर सिंगुलर है तो राम के साथ भी आप एस और एस का यूज करोगे कि Ram wakes up early every day. Next, the brothers do the dishes every day. अब यहाँ पर ब्रदर्स है, मीन्स बहुत सारे भाई हैं, तो the brothers do the dishes every day, तो यहाँ पर डू का do ही रहेगा। दानिश एक्सरसाइजेस एट डाउन। अब यहाँ पे दानिश है, दानिश is singular, एक ही है, तो यहाँ पर एक्सरसाइजेस हो जाएगा। Next, they shop at modern market. अब यहाँ दे है, बहुत सारे लोग हैं, तो यहाँ पर शॉप ही रहेगा, इसमें एस और एस नहीं ऐड करेंगे। Now next आपका है B, circle the correct one. आपके टू दिए हुए हैं, one is correct and one is wrong. आपको सेंटेंस को रीड करना है और सेंटेंस के अकॉर्डिंग आपको उसमें सर्कल बनाना है। आई है, I like to swim with my brother, इसमें आप लाइक पर सर्कल बनाएँगे, लाइक्स पर सर्कल नहीं बनाएँगे। I like to swim with my brother. Next आपका आता है Alice goes to Goa every summer. अब एलिस यहाँ पर सिंगुलर है तो इसलिए हम यहाँ पर गोज पर सर्कल बनाएँगे। Everyone runs to the beach in summer, तो हम रन्स पर सर्कल बनाएँगे। नेक्स्ट आपका he wouldn't get to bed on time.
नेक्स्ट आपका आता है you have to go to the principal office, यहाँ पर आप गो पर बनाएँगे, यू है यहाँ पर। नेक्स्ट आपका आता है I bake a cake every year for my sister, यहाँ पर भी आप आई के साथ बेक पर सर्कल बनाएँगे, आई के साथ एस और ई एस नहीं लगाते हैं। I likes नहीं होता है, आई बेक्स नहीं होता है, आई ईट्स नहीं होता है, आई के साथ एस और ई एस का यूज नहीं करते हैं। Robin ties his shoelace, ठीक है, शू लेसिस, तो रॉबिन है, रॉबिन सिंगुलर है, तो बेटा यहाँ पर टाइज पर आप सर्कल बनाएँगे। Geeta brushes her teeth two times in a day, तो गीता यहाँ पर सिंगुलर है तो आप ब्रशेस पर सर्कल बनाएँगे। नेक्स्ट आपका आता है Mister Basu drives us to school on Mondays, Mister Basu here is one person, तो आप ड्राइव्स पर सर्कल बनाएँगे। Mac teases GT while she sleep sleeps, अब मैक यहाँ पर सिंगुलर है तो टीजेस और स्लीप्स पर आप सर्कल बनाएँगे। ओके, इलेवन सेंटेंस में देखेंगे the train stops at New Delhi station. अब यहाँ पर ट्रेन है तो सिंगल है ना ट्रेन, एक ही ट्रेन है तो स्टॉप्स पर आप सर्कल बनाएँगे। Amita eats lunch at two o'clock every day, कि अनीता, अमिता है ना यहाँ पर, तो अमिता एक ही है तो एस वाला सेंटेंस आपका सही एंड, uh, ईट्स वाला जो है वो करेक्ट है, आप ईट्स पर सर्कल बनाएँगे। नेक्स्ट आपका आता है the stars. अब स्टार्स तो बहुत सारे हैं, स्टार्स तो प्लूरल में आता है तो आप शाइन पर गोला बनाएँगे, शाइन पर सर्कल बनाएँगे, शाइन्स पर सर्कल नहीं बनाएँगे क्योंकि स्टार होता तो आप यहाँ पर शाइन्स पर सर्कल बनाते, बट यहाँ पर क्या है, स्टार्स है, बहुत सारे स्टार्स हैं तो आप शाइन पर सर्कल बनाएँगे। Now this chapter is completed. Now बच्चों I will meet you next video, till then take care बेटा।